इन्होंने हमारा ओफिस तोड़ा, मैंने सोचा भाईया मौका मिल गया अब हम इनको सबब सिखाएंगे, जैसे इन्होंने हमारा ओफिस तोड़ा, वैसे ही अम उनकी सरकार को तोड़ने जा रहे हैं अच्छा अब मैंने दरोमत की बात करी मगर एक शिकायद भी है एक शिकायद भी है ये भी नहीं है कि कॉंग्रेस पार्टी गुजरात में कमिया नहीं है ये कहना पड़ेगा कहना पड़ेगा कमी क्या है एक कार्यकर्टा ने मुझे बहुत अच्छी तरह बताया कॉंग्रेस पार्टी के कार्यकर्टा ने राहूल जी कहता है मुझे राहूल जी ये कॉंग्रेस पार्टी में एक मुश्किल है दो तरीके के घोड़े होते हैं एक रेस का घोड़ा होता है दूसरा शादी का गोड़ा होता है ये आप कभी कभी कॉंग्रेस पार्टी क्या करती है रेस के गोड़े को शादी में भेज देती है और शादी के गोड़े को रेस में लगा देती है तो उसने कहा ये आप बंद करा दीजे रेस के गोड़े को आप रेस दोड़ाईए और शादी के गोड़े को आप शादी में बेजिए तो ये हमें गुजरात में करना है जो रेस का गोड़ा है जो त्यार है दोड़ने के लिए त्यार है उसको रेस में लगाना चाहिए और जो हमारे शादी के गोड़े हैं जो है वो है उनको हमें शादी बहराद में नचा देना चाएए तो अब मेरा कहना है कि ये काम सीरियसली करना है हम पिछले चुनाओं में आप भी जानते हूं मैं भी ठीक से नहीं लड़े थे उससे पहले चुनाओं में 2017 में हम तीन महीं ने कहलो चार महीं ने कहलो चार महीं ने तीन महीं ने हम लड़े और नतीजा आपने देखा आपने देखा गुझराद के सीणियर नेताओं ने मुझे बस में कहा मैं बता रहा हूँ आपको इंसाइट ट्रैक मुझे बस में कहा कि राहु जी गुझराद में हमें 40 सीटें मिलेंगी मैंने उनसे कहा 40 नहीं हम चुनाव जीतने जा रहे हैं और 16 सीट से हम चुनाव हा रहे हैं अब 3 साल है 3 महीने में हम finish line तक पहुँच गए थे 3 साल में हम finish line को मतलब उदर पीछे छोड़ के निकल जाएंगे हम मैं आपको यहां कह रहा हूँ कि आप लोग गुजरात में कितने साल बाद 30 साल हो गए 30 साल हो गए मैं आपको बता रहा हूँ मानो ना मानो आप मेंसे 50% अभी मान रहे हैं और 50% कह रहे हैं यह नहीं होगा जो 50% मान रहे हैं मैं आपसे बात कर रहा हूँ जो 50% मान रहे हैं मैं आपसे बात कर रहा हूँ आप लड़ जाओ और यह बागी 50% बैठे हैं उनकी माइंड बदल दो नहीं आपार हो जाएगी सरकार बन जाएगी और मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि AICC की टीम राहूल गांदी मेरी बहन सारे के सारे सीनियर लेडर आपके साथ यहां कड़े होंगे आपके साथ मिलकर इनकी सरकार को तोड़ेंगे